नमस्कार दोस्तों सौगत अब सभी का उसम घ्यान में क्या आप जानते कि ट्रेन की स्पीड दिन के बचार रात में जादा क्यों होती है ट्रेन को कभी कभी दो इंचन लगा कर क्यों चलाए जाता है और साथ इस वीडियों में हम जानेंगे कि घंटो रेलिवे स्टेशन पर खड़े होने के बावाजू ट्रेन के इंचिन को बंद क्यों नहीं किया जाता है तो इस वीडियो को एंड तक बिने स्किप के पूरा जरूर देखें वीडियो श्यू करने से पहले आप से चोटी सी रिकरस्ट है कि अगर आप इस चैनल पढ़ने है तो इस चैनल को सब्सक् स्पीड की तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ट्रेन की स्पीड को रात में बढ़ा दिया जाता हो या दिन के समर्ड ट्रेन की स्पीड को कम रखा जाता हो और जाहे दिन हो या रात ट्रेन की स्पीड इस बात पर डिपेंड नहीं करती है क्योंकि उस ट्रेन का चलना सिर्फ और सिगनल पर depend करता है कि सिगनल कैसा है और सिगनल के according की ट्रेन की स्पीड रहती है लेकिन ये बात भी सच है कि दिन की तुल नमर ट्रेन रात में जाता है स्पीड से चलती है और इसके कुछ खास कारण है रात में ट्रेन को इस स्पीड में चलाने का एक कारण ये है कि रात में वे ट्रैक बल जानवरों और मनुश्यों का आना जाना कम होता है और जिस वज़े से लोको पाइलेट को अपनी मैक्सिमम परमिसेवल स्पीड के साथ चलाते हैं इसका दूसरा कारण यह है कि रात के समय ट्रैक मैंटनेंस जैसे काम नहीं किया जाते हैं साथी रात के समय सिगन रात में जाता स्पीड से चलती हैं और वो काफी जलत अपने टाइम को कवर कर लेती हैं इसके लाबा कई बार आपने देखा होगा कि दो-दो लोकोमोटिव यानि के इंजिन को जोड कर ट्रेन को खीचा जाता है और ऐसा तब किया जाता है जब किसी काफी ज़्यादा और आगे वाले इंजिन में लोकोमोटिव होता है पीछे वाले में नहीं और जब कभी तो लोकोमोटिव को आपस में जोड दिया जाता है तो उसे मल्टिपल लोको कहा जाता है और मल्टिपल लोको में जो आगे वाला लोकोमोटिव होता है उसे लीड लोकोमोटिव कहा ज अब आपके मंद में ये सवाल आ रहा होगा कि लोको पालिट आगे वाले इंजिन में बैट कर पीछे वाले इंजिन को कंट्रोल कैसे करता है आपको बता दू कि ये तोन रही लोको मोटिव चालू होते है और जितनी कंट्रोलिंग की चीज़े आगे वाले लोको मोटिव में ह होती है उतनी ही कंट्रोलिंग की चीज़े पीछे वाले लोको मोटिव में भी होती है और इन्हें सिर्फ कनेक्ट करना होता है दोस्तों लोको मोटिव में 27 ऐसे फंक्शन होते हैं जिन्हें लोको पालिट को कंट्रोल करना होता है अब क्योंकि लोको पालिट आगे वाले लोक करना होता है तो ऐसा करने के लिए 70-15 वाल तार यानि कि केविल आगे वाले लोकोमोटिव से पीछे वाले लोकोमोटिव में जोल लोकोमोटिव ट्रेन में लगे होते हैं, वो दिखने में जरूर दो होते हैं, लेकिन वो काम एक ही लोकोमोटिव की तरह करते हैं, और ये तोनों ही इंजिन चालू होते हैं, इसके अलाबा आपने देखा होगा, कि अगर रेलबे स्टेशन पर ट्रेन को 3,4 घंटे भी खड़ को चेक करना होता है, अब अगर ट्रेन के इंजिन को बंकर दिया जाए, तो लोकोमोटिव के पैलिट मिलती है, और उसे वो चेक करने परते है, कि हर एक चीज ठीक है чи का नहीं, जैसे कि वील्ज और स्रेंडवक्स वगेरा, उसको ये चीज़ा चेक करना होती है, और इसमे इसको करीब 20-25 मिनिट का समय लग जाता है, तो उस्तों इंजिन को स्टार्ट होने में तो सर्फ 2 मिनिट लगते हैं, लेकिन हर एक चीज को चेक करने के बाद इंजिन को स्टार्ट करना होता है और ये रेलवी का नियम है, अब अगर लोको पाइलिट इंजिन को बंद कर देत देखना होगा कि हर एक चीज ठीक है या फिर नहीं और जिसमों से करीब आदे घंटे का समय लग जाएगा, तो इससे अच्छा वो समझते हैं कि तुड़ा डीजल ही चला लिया जाए, क्योंकि आदा घंटा लेट करने की वजह से पीछे की जितनी भी ट्रेने हैं, वो सारी कि सारी आदे घंटे लेट हो जाएगी, तो बस इसी वजह से जब ट्रेन इस स्टेशन पर खड़ी रहती है, तो उसके इंचन को बंद नहीं किया जाता है, तो दोस्तों मित करते हूं आप सभी को ये वीडियो पसंद आयोगा, वीडियो चलागे तो वीडियो को प्लीज ल करके बता है, एंड थैंक्स वचिंग,